नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे फणीश्वर नाथ रेणु जी का उपन्यास Kitne Chorahe. नाम से ही स्पष्ट है, Kitne Chorahe यानी जीवन में अनेक बार ऐसे मोड़ आते हैं, ऐसे चौराहे आते हैं जहां हमें कोई ना कोई दिशा निर्धारित करनी पड़ती है। कोई चार रास्तों में से एक रास्ता चुनना पड़ता है। यहाँ इस उपन्यास का जो प्रमुख पात्र है उसके जीवन में भी इसी प्रकार के चौराहों का सामना उसे करना पड़ता है और उसी के अनुसार उसे एक नई दिशा और एक नया रास्ता चुनना पड़ता है। तो उसी को केंद्र में रखा गया है। नायक के जो मनोभाव हैं या नायक के जीवन में आने वाले जो मोड़ हैं उसी को आधार बनाकर इस उपन्यास का नामकरण Kitne Chorahe किया गया है। तो आइए देखते हैं। देखिए, ये जो उपन्यास है Kitne Chorahe, ये एक प्रेरणादायी उपन्यास है। किसके लिए प्रेरणा मिलती है यहाँ? युवा वर्ग के लिए। हमारी जो युवा पीढ़ी है उसको प्रेरित करना चाहते हैं, क्योंकि इस उपन्यास की पृष्ठभूमि क्या है? जब हमारा देश स्वतंत्रता के लिए संघर्ष कर रहा था, जब हमारे समाज को गांधी जी का नेतृत्व मिल रहा था, उसी समय काल में आंचलिक परिवेश में इस उपन्यास की रचना की गई है। एक बालक के बड़े होने की एक कहानी है जिसमें परिवार, समाज और देश बराबर के भागीदार हैं। यानी एक बालक जब बड़ा होता है तो केवल उसके परिवार की भागीदारी नहीं होती, बल्कि वो समाज से और देश की परिस्थितियों से भी बहुत कुछ सीखता है, जो उसके व्यक्तित्व का निर्माण जिसके माध्यम से होता है। इस उपन्यास के लिए रेणु ने हमारे देश के एक महत्वपूर्ण कालखंड को चुना है और ये कालखंड कौन सा है? 1930 से लेकर 1942 तक, तक का समय, जब हम क्या कर रहे हैं, आज़ादी के लिए संघर्ष कर रहे हैं, क्योंकि इस समय काल में हमारा देश स्वतंत्र नहीं है, बल्कि स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए नित्य प्रतिदिन नए आंदोलन और संघर्ष जारी था। ये समय जब अंग्रेज़ों के खिलाफ आज़ादी की लड़ाई में महात्मा गांधी की भूमिका काफ़ी अहम हो गई थी, महत्वपूर्ण हो गई थी। मनमोहन जब छोटा बालक है उस समय अगर मैं बात करूं कि उसके जीवन में कहाँ मोड़ आता है, एक गांव में रहता है, गांव में आ, उसे अपना जो सरल जीवन है, गांव की जो जीवन शैली है उसके अनुसार वो अपना जीवन जीता है। जो मनमोहन है उसकी माँ के पहले भी तीन संतानें हुई थी। इस उपन्यास में इस घटनाक्रम का बताया हुआ है कि उसके पहले तीन संतानें हुई थी जिनकी किसी कारणवश मृत्यु हो गई। तो एक दिन उनके सपने में कोई बाबा नज़र आते हैं जो उनको कहते हैं कि अगर तुम इस आने वाली संतान को अपना बनाकर रखोगी तो मैं इसे भी ले जाऊंगा। इस बात का मनमोहन की माता के हृदय पर बड़ा प्रभाव पड़ता है तो वो मनमोहन के साथ इस तरह का व्यवहार करती है जैसे मनमोहन उसका स्वयं का पुत्र नहीं है। उसे कभी उसकी ज़्यादातर जो परवरिश है वो ननिहाल में होती है और घर में भी अन्य बालकों से ज़्यादा प्रेम उसे नहीं मिल पाता। इसी इसी माहौल में जो मनमोहन है उसकी परवरिश होती है और लेकिन उसके पिता से उसका बड़ा लगाव है। तो जब वो अपने गाँव में अपर प्राइमरी में स्कॉलरशिप उसे मिलती है तो गाँव के स्कूल से उसे शहर के स्कूल में जाना होता है। शहर के स्कूल में जाने से पहले जैसे बालक का एक मन होता है, उसके मन में अनेक प्रश्न आते हैं, एक डर का भाव भी रहता है, एक शंका का भाव भी रहता है, क्योंकि वो अपने परिवार को छोड़कर नहीं जाना चाहता। उसके परिवार में उसके पिता है, उसकी माँ है, उसकी छोटी बहन है पुष्पी, आप ये भी नाम ध्यान में रखेंगे, उसकी छोटी बहन है पुष्पी और उसके काका हैं। तो अपने काका से मोहन का, मनमोहन का बड़ा लगाव है। काका उसे बहुत प्रेम करते हैं और वो भी काका को बहुत ज़्यादा मन से या उससे लगाव रखते हैं। बाद में जब मनमोहन को भेजा जाता है तो वो कहाँ पर भेजा जाता है? अररिया कोर्ट, वहाँ पर पढ़ाई के लिए भेजा जाता है। पहले ये बात चलती है कि वहाँ पर उसे डे बोर्डिंग के लिए या हॉस्टल में छोड़ दिया जाए, लेकिन बाद में वहाँ पर मनमोहन के पिता के जानकार हैं या उनके परिचित हैं मोहरी मामा, तो उस मामा के यहाँ पर वो रहते हैं। मामा उसको अपने साथ क्यों रखते हैं? क्योंकि मनमोहन के पिता का उनके साथ बड़ा आना जाना है। तो ये किसी रिश्ते में मामा नहीं बल्कि परिचय के कारण मामा हैं। तो वो उनसे ये कहते हैं कि जब मैं गाँव में, गाँव से या तुम गाँव से आते हो, मेरे पास रुकते हो या हमारा इतना अच्छा मेलजोल है, ऐसे में तुम मनमोहन को हॉस्टल में क्यों छोड़ सकते हो? क्योंकि मनमोहन को हमारे पास रहना चाहिए। इसीलिए मनमोहन को कहाँ रखा जाता है? मनमोहन उस मामा के साथ रहते हैं। लेकिन वो जब जो समय काल है या जो वातावरण है वो भी मन, मनमोहन को बड़ा विचलित करता है, क्योंकि मामी भी उसके साथ थोड़ा भेदभाव सा रखती है, वो भी उसे अपने साथ रखकर खुश नहीं है। दूसरा जो मामा है उसका पुत्र है मटरू, जो छोटा है लेकिन वो मनमोहन को काफ़ी परेशान करता है। उसका बिस्तर भी घर से बाहर की तरफ लगा दिया जाता है। तो ये कुछ ऐसी परिस्थितियाँ बनती है कि मामा के घर भी प्रारंभिक समय में मनमोहन का जो मन है वो नहीं लगता। ऐसे में वो काफ़ी परेशान रहता है। लेकिन धीरे धीरे उसके दोस्त बन जाते हैं, जिसमें उसका जो दोस्त है रविंद्र है, काली है। बाद में उसी स्कूल का एक सीनियर छात्र है प्रिय, जिसका नाम क्या है, प्रियोदा। प्रियोदा से वो बड़ा प्रभावित होता है क्योंकि प्रियोदा गांधी जी से जुड़ा हुआ है, खादी का प्रचार प्रसार कर रहा है। जब पहली बार वो प्रियोदा को देखते हैं तो प्रियोदा तकली से सूत कात रहे थे और उनके कुर्ते पर एक अलग सी बैच टाइप लगा था जिसमें भारत माता की तस्वीर थी और जिसे बेड़ियों से जकड़ा हुआ था। उसको देखकर वो बहुत ज़्यादा उससे प्रभावित होते हैं। और क्योंकि जो मनमोहन है ये पढ़ाई में भी बहुत तेज़ है, लेकिन उसके मन में आज़ादी की आकांक्षा भी है। उसी प्रकार जो प्रियदा है उनका व्यक्तित्व भी इसी प्रकार का है। वो भी बहुत ज़्यादा पढ़ाई में तेज हैं, लेकिन ये भी आज़ादी के लिए संघर्ष कर रहे हैं। यहाँ पर जो अगर हम देखें शरबतिया की बात करें, क्योंकि यहाँ पर नाम डाल रखा है शरबतिया, जो शरबतिया है ये मामा की बेटी है, लेकिन इसके जो पति थे ये साइमन गो बैक जो कमीशन आंदोलन चला था उसके दौरान उस आज़ादी की लड़ाई में मारे जाते हैं। किसके पति? शरबतिया के पति। तो यहाँ पर अगर देखें जो मनमोहन है, गांव में जब मनमोहन वहाँ पर अपनी शहर में अपनी जगह बना लेते हैं, अपने स्कूल में अपनी जगह बना लेते हैं, क्योंकि स्कूल में उनको सूर्य नारायण भोला जैसे दोस्त भी मिलते हैं। ये कुछ एक पात्रों के नाम उपन्यास में दे रखे हैं जो उसके दोस्त हैं। तो जब वो प्रसिद्ध हो जाते हैं तो क्योंकि देखिए जो स्कूल का माहौल है वो भी कुछ ऐसा है कि मास्टर जी उन बच्चों को इस आंदोलन में जाने से रोकते हैं, लेकिन जब बच्चे चले जाते हैं तो उनको सज़ा होती है। पांच दोस्त हैं जो मनमोहन है, बाद में ये नौ हो जाते हैं। तो ये जो मनमोहन है इसके जो गुरुजी हैं वो उन बच्चों के लिए जो आज़ादी की लड़ाई में शामिल होने के लिए स्कूल से चले जाते हैं उनको सज़ा देते हैं। सज़ा में मनमोहन बहुत छोटा बच्चा है, लेकिन वो अपने शरीर पर मास्टर के द्वारा चलाई गई बैंत को झेल जाता है। यानी जिस डंडे से मास्टर जी पिटाई करते हैं मनमोहन की, वो अपनी आंखों में एक गुरूर का भाव लेकर उसके प्रति कोई अभि कोई प्रतिक्रिया नहीं करता। और उसके बाद से मनमोहन सबका नेता बन जाता है, सब उसकी उसकी इस बहादुरी की बड़ी प्रशंसा करते हैं। तो गांव में तो मनमोहन को मुनि जी के नाम से जाना जाता है और शहर में मोना के नाम से इसे जाना जाता है। और यही इस नाटक सॉरी इस उपन्यास के क्या हैं, मुख्य पात्र हैं। तो इसके अलावा जैसे मैंने यहाँ पर बताया कि और बहुत से पात्र हैं, जैसे मनमोहन के काका हैं, बाबूजी हैं, शरबतिया है, नीलू है, उसकी बहन पुष्पी है, मटरू है जो मामा का बेटा है, प्रियोदा है जो मनमोहन के ही स्कूल में उसका सीनियर उसका सीनियर है या उसी स्कूल का बड़ी कक्षा का विद्यार्थी है। उसके बाद उसका जिससे जिनसे भेंट होती है। नीलू की अगर हम यहाँ पर बात करें तो नीलू और मनमोहन में दोनों में एक स्नेह का संबंध है, लेकिन मनमोहन नीलू के स्नेह को अपने आज़ादी के मार्ग में कहीं बाधा के रूप में उसके सामने इसलिए अभिव्यक्त नहीं करते कि कहीं ये स्नेह का जो भाव है ये मेरे जीवन में बाधा ना बन जाए, इसीलिए परंतु उस माहौल के बीच में नीलू के प्रति जो स्नेह का भाव है वो बड़ा ही अगर देखें तो सुंदर तरीके से लेखक ने यहाँ पर उसकी अभिव्यक्ति की है। इसके साथ साथ जनमोहन है। जनमोहन ये कौन है? मनमोहन के छोटे भाई हैं और इन्हें मनमोहन को मुनि जी कहा जाता है, तो जनमोहन को यहाँ पर गांव में गुणी जी के नाम से जाना जाता है। ये भी आप ध्यान में रखें। तो ये सब घटनाक्रम इन्हीं पात्रों के माध्यम से इस उपन्यास में घटित होता हुआ दिखाया गया है। इसके बाद बात करें तो जो मनमोहन है उसके पिता एक किसान है, एक किसान का होनहार लड़का है जो गांव के स्कूल से अररिया शहर में पढ़ने जाता है। एक अबोध बालक के लिए नया स्कूल, नए लोग, नई संस्कृति में तालमेल बिठाने में।
शुरुआती समय में कुछ दिक्कत आती है, पर जल्दी वो अपनी सूझबूझ और प्रतिभा के बल पर शिक्षकों और दोस्तों के बीच अपनी पहचान बनाने में कायम, कामयाब हो जाता है, जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ। पढ़ाई में वो हमेशा अव्वल स्थान पाता है, पर उसकी पढ़ाई केवल किताबों तक ही सीमित नहीं है। वह उन सारी गतिविधियों में सक्रिय होने लगता है जो उस वक्त समाज और देश को बेहतर बनाने की दिशा में चल रही थी, जैसे आज़ादी के लिए संघर्ष। चाहे वो ज़रूरतमंदों की मदद हो, भूकंप पीड़ितों की सेवा या अंग्रेज़ी हुकूमत का विरोध। देखिए, इस समय काल में ये जो समय था, यहाँ पर जो बिहार का क्षेत्र है या जो ये क्षेत्र था, उस जगह भूकंप आया और उस भूकंप का प्रभाव क्या पड़ा कि बहुत सारे लोग जो है उस भूकंप के कारण प्रभावित हुए। लेकिन मनमोहन और उसके साथियों ने आव देखा ना ताव, यानी किसी की प्रतीक्षा नहीं करी, बल्कि उस भूकंप से प्रभावित लोगों की मदद करने लगे। वहाँ पर उन भूकंप में जो प्रत्येक व्यक्ति था वो उसे अपने पिता और अपने काका के रूप में देख रहे थे। प्रत्येक स्त्री जो उस भूकंप में पीड़ित थी उसे अपनी माता के रूप में देखकर उनकी सेवा कर रहे थे। ये वो समय था जब वो भूकंप पीड़ितों की सेवा के दौरान उनके बहुत ज़्यादा नज़दीक आ गए थे, यानी उनके साथ एक स्नेह का संबंध बन गया था और बहुत लंबा समय उन्होंने वहाँ पर बिताया था। उसके बाद जब अंग्रेज़, अंग्रेज़ी हुकूमत का जब सामना उन्हें कर, किया, या अगर हम कहें कि ये वो समय काल था जब हम आज़ादी के लिए संघर्ष कर रहे थे, तो जो भगत सिंह और उनके साथियों को फांसी की सज़ा दी गई, उसका भी इसमें इसको शामिल किया गया, इस घटनाक्रम को भी। जब भगत सिंह और उनके साथियों को फांसी की सज़ा दी गई तो इसका प्रभाव मनमोहन और उसके साथियों पर बहुत ज़्यादा पड़ा। उन्होंने भी क्रांति के लिए संघर्ष करना और ज़्यादा तेज कर दिया। और बाद में देखिए, पहला जो समय था उसमें उसके जो मामा है या उसके काका हैं वो भी उसके विरोधी थे, क्योंकि जब मनमोहन ने ये बताया या उसने खादी पहनना शुरू किया, तब इसके जो ये परिजन थे, मामा और काका, ये काफ़ी चिंता व्यक्त कर रहे थे, क्योंकि ऐसी परिस्थितियों में एक छोटे बालक के द्वारा इस प्रकार की अभिव्यक्ति उसके क्रांतिकारी विचारों को दर्शाती है। और एक बालक जब ऐसे कार्यों में संलग्न होता है तो उसके माता-पिता को चिंता होना स्वाभाविक है, क्योंकि यहाँ पर जीवन और मृत्यु का कोई समय नहीं, कोई कोई निश्चित नहीं, ना जाने कब अंग्रेज़ हुकूमत की लाठी किसको शहीद कर दे, इस तरह की परिस्थितियाँ बनी हुई थी। तो मामा और का, काका जो है वो काफ़ी चिंतित थे, लेकिन धीरे धीरे जब उन्होंने मनमोहन को देखा, उन्होंने जाना, उस समय जो घटित होने वाली घटनाएँ थी, उसके कारण ये भी काफ़ी प्रभावित हुए और इसी क्रांति में शामिल हो गए। तो ये वो समय काल था जब प्रत्येक व्यक्ति गांधी जी के साथ जुड़ता चला जा रहा था या क्रांति की जो आज़ादी की जो लड़ाई थी उसमें शामिल होता जा रहा था। यहाँ महात्मा गांधी जो हैं वो सबकी प्रेरणा के स्रोत हैं, लेकिन महात्मा गांधी जी के बारे में बहुत ज़्यादा चित्रण इसमें नहीं किया गया। केवल एक बार मुख्य भूमिका में गांधी जी यहाँ पर आते हैं।
और एक दिन घटना क्रम जो घटित होती है कि गांधी जी को जेल हो जाती है। इससे प्रभावित होकर छात्रों सहित जो मनमोहन है वो भी आज़ादी में शामिल हो जाते हैं। उसके बाद मनमोहन प्रभात फेरी में भी सबसे आगे रहना, रहने लगता है। और बाद में मनमोहन के जो काका हैं वो भी मनमोहन के साथ शामिल हो जाते हैं। मनमोहन जिस मामा के यहाँ रहता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि उनकी बेटी का नाम है शरबतिया, उसके पति भी खद्दर पहनते थे और इन, उनकी गिनती स्कूल के प्रतिभाशाली छात्रों में होती थी। लेकिन जब साइमन कमीशन के विरोध में उसने नारे लगाए और पुलिस की मार से वो वीरगति को प्राप्त हो गया। इसीलिए एक दिन जब स्कूल में सीनियर क्लास के लड़के को तकली चलाते हुए और खद्दर पहने हुए देखा तो उसे शरबतिया के दूल्हे की याद आ जाती है। यह लड़का कौन था? ये प्रियदा था। यह घटनाक्रम मनमोहन के जीवन की दिशा को बदलने में निर्णायक भूमिका निभाती है और उसी के बाद प्रियदा से प्रभावित होकर ही जो मनमोहन है वो इस क्रांति में सक्रिय भूमिका में आ जाते हैं। देखिए, भारत की आज़ादी में लिखे गए, की पृष्ठभूमि में लिखे गए इस उपन्यास में एक आदर्श समाज के निर्माण का सपना है और उस सपने को साकार करने की चाहत भी है। रेणु उस वक्त ये भली भांति जानते थे कि हमारा समाज जाति, धर्म और आर्थिक विषमताओं जैसे मुद्दों से जूझ रहा है। उन्हें ये भी मालूम था कि सामाजिक समरसता को बरकरार रखने के लिए अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ना बहुत कठिन है। उपन्यास के उत्तरार्ध में हिंदू और मुसलमानों के बीच हुए दंगों और उनमें हफीज साहब और सूर्य नारायण के बलिदान का भी वर्णन हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। 1940 के आसपास के जो दंगे हैं, उनकी याद हमें इस घटनाक्रम से आ जाती है। इसी अध्याय में गणेश शंकर विद्यार्थी का भी जिक्र किया गया है, जो 1931 में कानपुर के दंगों में शहीद हो गए थे या उन दंगों की बलि चढ़ गए थे। तो समाज के इन अंतर विरोधों से रेणु रेणु जी हैं वो पूर्णतः अवगत थे, तभी उन्हें गांधी जी के विचार उपयुक्त लगे, ताकि गांधी जी के विचारों से प्रभावित होकर जो समाज है वो अपने आप में बदलाव लेकर आए। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो इन्होंने इन उप, इस उपन्यास में बच्चों की शिक्षा का भी एक नमूना प्रस्तुत किया है, जिसमें उन्होंने किताबों के अलावा समाज और देश की संस्कृति से जुड़ी गतिविधियों को भी शामिल करने पर बल दिया है। इससे क्या है कि जो बालक है उसके मन पर जब समाज के प्रति, देश के प्रति या हमारी जो सांस्कृतिक गतिविधियां हैं उनसे जब जुड़ाव उत्पन्न होगा तो वो अपने आप इस ओर सक्रिय होने लगेंगे। जैसे कि यहाँ मुख्य पात्र मनमोहन के विभिन्न सामाजिक सांस्कृतिक क्रियाकलापों में नियमित रूप से भाग लेता है और कैसे उसके विचार परिपक्व हो जाते हैं, यानी कैसे वो समझदार हो जाता है। अब अगर शीर्षक की अगर बात करें तो इस उपन्यास का शीर्षक Kitne Chorahe हैं, अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण शीर्षक है ये, क्योंकि जो मुख्य पात्र मनमोहन है उसके जीवन में कई चौराहे आए और प्रायः उसने अपने लिए एक सही मार्ग ही चुना, चाहे वो पढ़ाई का हो या सच्चाई का, प्रेम का हो या सेवा का। रेणु ने इस उपन्यास में हमें एक कसौटी भी दी है। उनकी दृष्टि में समाज में प्रेम, भाईचारा भाईचारा इन दोनों के बिना विकास की यात्रा अधूरी है। तो जहाँ प्रेम और भाईचारा होगा वही समाज विकास करेगा।
देखिए, इसमें एक घटनाक्रम दिखाया गया है, जब आज़ादी के लिए लड़ाई के लिए जब संघर्ष करते हैं, अंग्रेज़ों के सामने सारे साथी क्रांति के का नेतृत्व करने लगे, लगते हैं तो ये पाँच दोस्त होते हैं जो झंडे को संभालने की बात करते हैं उस आंदोलन में। तो ये निश्चित किया जाता है कि झंडा सबसे पहले किसके हाथ में रहेगा और अगर एक शहीद हो जाएगा तो झंडे को नीचे नहीं गिरने दिया जाएगा, बल्कि दूसरे व्यक्ति को वो झंडा या दूसरे दोस्त को वो झंडा संभालना होगा। इसी क्रम में एक समय ऐसा आता है जब झंडा संभालने की बा, जो बारी है वो मनमोहन की आती है। मनमोहन को, लेकिन यहाँ नीलू है वो मनमोहन को रोक देती है उस झंडे को पकड़ने से, क्योंकि उसे डर है कि जैसे उसके बाकी चार दोस्त शहीद हो गए झंडे को संभालते संभालते, वैसे ही वो मनमोहन को नहीं खोना चाहती। तो यहाँ पर जब नीलू मनमोहन को रोक देती है उस झंडे को संभालने से, तो उसका दोस्त ही उस झंडे को संभालता है। इस घटनाक्रम के बाद जो मनमोहन है उसके मन में एक कुंठा का भाव आ जाता है, या अगर यूँ कहें कि एक मलाल आ जाता है। बाद में उसे इस बात का अफसोस रहता है कि उसने ऐसा क्यों किया, नीलू का कहना उसने क्यों मान लिया। लेकिन उसके जीवन के घटनाक्रम के कुछ ऐसे पल आते हैं जब वो, जब उसे पता चलता है कि उसका भाई जो जगमोहन है वो जो सेना में लेफ्टिनेंट के पद पर था, उसने अपनी शहादत के द्वारा या शहा, उसने अपने देश के लिए अपनी शहादत दे दी है। तो जब उसे अपने भाई जग, जनमोहन की शहादत के बारे में पता चलता है तो उसके मन का मलाल समाप्त हो जाता है। वो अपने उस बीते हुए पल पल का जो उसके मन में अफसोस था, मलाल था कि वो अपने देश के लिए कुछ नहीं कर पाया या उसने अपने देश का झंडा नहीं संभाल पाया, उस बात का मलाल अपने भाई की शहादत के साथ ख़त्म हो जाता है, क्योंकि उसे अपने भाई की शहादत पर गर्व है कि उसने इस देश के लिए अपने आप को शहीद कर दिया या उस देश के लिए अपने आप को कुर्बान कर दिया। तो इसी के साथ ये उपन्यास की समाप्ति होती है। जो सच्चिदानंद महाराज या मनमोहन जी हैं वो अप, अपने नए जीवन की शुरुआत यहाँ से करते हैं और उनके मन का जो मलाल था, अफसोस था देश के लिए कुछ ना कर पाने का, वो इस घटनाक्रम के साथ समाप्त हो जाता है। तो उम्मीद करती हूँ कि इस उपन्यास को हमने जो सारांश रूप में किया है ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। प्लीज़ आप अपने भावों की अभिव्यक्ति कमेंट के माध्यम से ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।